Hello friends, welcome back to jugunu kids learning. तो फ्रेंड्स, आज मैं लेके आई हूँ कुछ practice worksheets KG class के बच्चों के लिए। फ्रेंड्स, ये है मैथ्स की worksheet. मैंने यहाँ पे थ्री कॉलम्स बना लिए हैं। अब फर्स्ट कॉलम में मैंने what comes just before लिया है, सेकंड वाले में मैंने बिटवीन लिया है और थर्ड वाले में मैंने what comes just after लिया है। देखिए, बिफोर वाले में ये एरोज इस तरफ को हैं, आफ्टर वाले में ये एरोज दूसरी तरफ को है, राइट साइड को हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप बच्चों को मैथ्स की worksheet दे सकते हैं बिफोर, बिटवीन एंड आफ्टर सिखाने के लिए। तो फ्रेंड्स देखिए, वंस के प्लेस पे सेवन है, तो सेवन का बिफोर क्या होगा, एरो हमारा यहाँ को गया, तो हम इस तरह से बच्चे को बता सकते हैं कि एरो यहाँ पे गया तो सेवन से पहले कौन सा नंबर आएगा, सिक्स, इस तरह से। और वो हम बच्चे को बताएंगे कि वो वंस के प्लेस के नीचे लिखे, टेंस पे ना लिखे। वंस का मतलब होता है जब हमारा नंबर सिर्फ एक डिजिट का होता है, और टेंस का मतलब हम यहाँ पे बच्चे को बताएंगे कि जब हमारा नंबर टू डिजिट का होता है, जैसे कि टेन, नाइन के बिफोर क्या है एट, थ्री, थ्री के बिफोर क्या है टू। तो फ्रेंड्स, ये मैंने सेकंड कॉलम लिया है what comes just between. तो इसमें हम सेम मैंने वंस एंड टेंस लिखा है। यहाँ वंस वाले प्लेस पे सिर्फ एक डिजिट वाले नंबर और टेंस वाले प्लेस पे टू डिजिट नंबर। देखिए, जीरो है वंस प्लेस के नीचे एंड वन है टेंस प्लेस के नीचे। तो इस तरह से हम बच्चों को बता भी सकते हैं कि यहाँ वाली साइड बिफोर होती है, यहाँ वाली साइड आफ्टर होती है और ये बीच का मतलब बिटवीन है, इन दोनों नंबर्स के बिटवीन। तो टू, टू के आफ्टर क्या आएगा, थ्री आएगा, और थ्री के आफ्टर क्या आएगा, फोर आएगा, यानी टू और फोर के बिटवीन क्या आएगा, थ्री आएगा। इसी तरह से सेवन, सेवन के आफ्टर क्या आएगा, यहां को देख रहे हैं हम तो सेवन के आफ्टर आएगा एट, और एट के आफ्टर आएगा नाइन, और सेवन और नाइन के बिटवीन क्या आएगा, एट। मैं एक बात और बताना चाहूंगी, यहाँ पर आप जो है अपने बच्चों को आफ्टर, बिफोर एंड बिटवीन तीनों चीजें इकट्ठे दीजिएगा ताकि वो इन तीनों का डिफरेंस इजीली समझ पाए। क्योंकि मैंने बहुत बार देखा है कि जब हम आफ्टर का कॉन्सेप्ट समझाते हैं उसके बाद आफ्टर की शीट्स देते हैं बच्चे को, प्रैक्टिस शीट्स देते हैं बच्चे को करने के लिए, तो वो बहुत इजीली कर पाता है। जब हमने बिफोर का कॉन्सेप्ट बच्चे को समझाया है कि प्रैक्टिस शीट्स हमने बच्चे को दे दी है करने के लिए, तो वो बहुत इजीली कर पाता है। इसी तरह से बिटवीन समझाया और बिटवीन की प्रैक्टिस शीट्स दे दी तो वो बहुत इजीली कर पाता है। लेकिन जब हम तीनों का प्रैक्टिस शीट हम इकट्ठी दे देते हैं तो वो बहुत कंफ्यूजन में होते हैं। तो मेरा मानना ये है कि बिफोर, बिटवीन एंड आफ्टर जब हमने स्टार्टिंग में उन्हें समझा दिया है और उसके बाद जब हम उनकी प्रैक्टिस करवाएंगे तो हम उन्हें इकट्ठे ही तीनों चीजें दें तो वो कभी कंफ्यूज नहीं हो पाएंगे। What comes just after में ये एरो इस तरफ को लगा है, राइट साइड को लगा हुआ है। ये टू है, टू है वंस प्लेस पे, ठीक है। तो टू के इधर एरो लगा, it means to के आफ्टर क्या आया, तो आफ्टर आया थ्री। और थ्री हम कहाँ लिखेंगे, टेंस प्लेस के नीचे नहीं लिखेंगे, हम थ्री लिखेंगे वंस प्लेस के नीचे। क्यों? क्योंकि ये सिंगल नंबर है। इसी तरह से थ्री देखिए वंस प्लेस के नीचे सिंगल नंबर है और थ्री के आफ्टर क्या आते हैं, फोर। तो हम टेंस प्लेस पे ना लिखते हुए वंस प्लेस पे लिखेंगे। तो नाइन के आफ्टर आप बच्चे को बताएंगे कि टेन कैसे लिखेंगे हम। तो टेन कैसे लिखेंगे हम, जीरो यहाँ आएगा और वन यहाँ आएगा। जीरो मीन्स वंस के प्लेस के नीचे और टेंस के प्लेस के नीचे वन आएगा। टेन हम इस तरह से लिखेंगे, ये टू डिजिट नंबर है क्योंकि। तो इस तरह से फ्रेंड्स बच्चों को आप ये मैथ्स की worksheet दे सकते हैं बिफोर, बिटवीन एंड आफ्टर की प्रैक्टिस करवाने के लिए। तो फ्रेंड्स इस तरह से मैंने ये दूसरी worksheet बनाई है। इसमें हम एनिमल्स एंड their food के ऊपर फोकस करेंगे। इससे बच्चे को हम समझा पाएंगे एनिमल्स के बारे में एंड उनके फूड के बारे में। दो कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे, एनिमल्स एंड उनके फूड्स, फूड आइटम्स। तो match the following to find out what each animals like to eat. हमें मैच करना है एनिमल, एनिमल को जो फूड वो पसंद करता है खाने के लिए उसके साथ। Rabbit likes to eat carrots, right? तो carrots are favourite food of rabbit. तो हम रैबिट से कैरेट को इस तरह से मैच कर देंगे। नेक्स्ट मैंने बनाया है मंकी, और monkey likes to eat bananas. तो इस तरह से आप बच्चे को ये worksheet दे सकते हैं और बहुत इंजॉय करके वो एनिमल और उनके फेवरेट फूड्स का कॉन्सेप्ट समझ पाएगा। ये नेक्स्ट एक्टिविटी जो है इसमें हम कुछ फूड आइटम्स बना देंगे, लाइक फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स बना देंगे। बनाने के लिए तो हम सीरियल्स भी ले सकते थे, मिल्क, जूसेस एक्सेट्रा ले सकते थे, पर मैंने यहाँ पे main focus fruits and vegetables पर किया है। तो देखिए ये प्रैक्टिस शीट में हमें क्या करना है, identify and write F for fruit and V for vegetable in the box. जो हमें फ्रूट्स दिख रहे हैं हमें उनके लिए इस बॉक्स में एफ लिखना है और जो हमें वेजिटेबल दिख रही है उसके लिए हमें इस गिवन बॉक्स में वी लिखना है। बहुत ही इजी worksheet है बच्चे के लिए ये, फूड का कॉन्सेप्ट समझने के लिए, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स का कॉन्सेप्ट समझने के लिए। तो फ्रेंड्स ये नेक्स्ट worksheet है और इस worksheet में आप बच्चे को match the picture with its initial sound आप बताएंगे कि ये जो पिक्चर्स बनी हुई हैं इनकी इनिशियल साउंड क्या है और जो इनिशियल साउंड होगी उस पिक्चर को उस इनिशियल साउंड से मैच कर देना है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप बता सकते हैं। ये देखिए, ये मैंने मास्क बनाया है, तो मास्क की इनिशियल साउंड है एम, म, म मास्क, तो म मास्क, इस तरह से मैंने इसको मैच कर दिया। न नूडल्स, तो न, न noodles. O orange, O orange. E, E igloo, E igloo. म मंकी, यस म मंकी। म मैंगो, म मैंगो। प पेंसिल, प पेंसिल। इस तरह से हमने ये पिक्चर्स को उनकी इनिशियल साउंड से मैच कर दिया है। ये बच्चों को ये वाली worksheet जो है, ये प्रैक्टिस शीट जो है, बहुत ही इंटरेस्टिंग लगती है और गेम गेम के जैसे वो बहुत अच्छे से इनिशियल साउंड्स को पिक्चर्स के साथ मैच करना सीख पाते हैं। तो फ्रेंड्स, लास्ट में मैंने ये वाली worksheet बनाई है। इस worksheet में हम बच्चे को बता सकते हैं, थोड़ा क्रिएटिव काम दे सकते हैं पढ़ाई के अलावा, जैसे बच्चों को ड्राइंग करना, नई नई चीजें बनाना बहुत अच्छा लगता है। Draw five things we get from plants and trees. Plants and trees से हमें कौन कौन सी चीजें मिलती हैं, पहले हम बच्चे को बताएंगे, नेक्स्ट टाइम में हम बच्चे से ये एक्टिविटी करवाएंगे। फाइव थिंग्स वुड, इस तरह से बहुत ही इजी डायग्राम है और बच्चा बहुत ही इजीली इस ड्राइंग को बना सकता है। ये हो गई wood. Cotton is glue, some fruit जैसे कि मैंगो, बहुत ही इजीली बना पाते हैं बच्चे मैंगो, और कोई भी वेजिटेबल जैसे कि लौकी, बहुत ही इजीली बच्चे इसको बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी प्रैक्टिस शीट्स KG class के बच्चों के लिए। अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। कमेंट बॉक्स में मुझे लिख के ज़रूर बताइएगा आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं जो भी मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, जो मेरी वीडियोस को देखना पसंद करते हैं, मैं उनको बहुत बहुत thanks बोलना चाहूँगी। इसी तरह से हमें सपोर्ट करते रहिए। Thanks for watching my channel.